एलो वेरा खाने के क्या फायदे हैं? आप एलो चंक्स को कच्चा खा सकते हैं या खाना पकाने की कोमल विधी जैसे अवेद शिकार, ब्लांचिंग या सटीमिंग का उप्योग कर सकते हैं एलो वेरा के मास को पकाने से यह अधिक पानी छोड़ता है और इसे हलका स्वाद देता है अपने खाना पकाने में इसका उप्योग करने के कुछ तरीके यहां दिये गए हैं, आप एलो वेरा के रस को पानी में मिला कर और इसे पीकर आसानी से बना सकते हैं एलोवेरा का रस एंटियोक्सिडेंट का एक सम्मेद स्रोथ है, जो मुक्त कलोसी लड़ने में मदद करता है यह आपकी शरीर पर उक्सिडेटिव तनाव को कम करता है और मद्धुमें, हिदेरोग या यहां तक कैंसर जैसी पुरावी स्थितियों के जोखिम को कम करता है एलोवेरा जूस भी इसका एक उतक्रिष्ट स्रोथ है, विटामिन सी एलोवेरा का सेवन करने का सबसे अच्छा तरीका यह होगा कि आप इसका जूस और स्मूदी के साथ सेवन करें यह ना केवल इसके लावों को अधिक्तम करेगा बलकि इसका स्वाद भी बहतर बनाएगा इस जूस का सेवन रोट सुबह खाली पेट किया जा सकता है और जूस पीने के एक घंटे बाद आपको कुछ भी नहीं खाना चाहिए आपको रोजाना कितना अलोवेरा जूस पीना चाहिए अलोवेरा जूस को दिन में 3-2-30 ml तक सीमित करने से स्वास्थिलाब मिल सकता है और संभावित दुश प्रभावों को कम किया जा सकता है आप अलोवेरा जूस को खाली पेट या भोजन के साथ पी सकते हैं एलो लेटेक्स या पोरी पत्ती का अर्प मौफिक रूप से लिया जाना असुरक्षित हो सकता है और उच्च खुराप में असुरक्षित होने की संभावना है कई दिनों तक रोजाना एक ग्राम एलो लेटेक्स लेने से किडनी खराब हो सकती है और यह घातक हो सकता है पानी में मिलाना चाहिए। आप तुलसी पवित्र तुलसी आउला, भारती आउला और गिलोई दिल से निकलने वाली चांदमी के रस के साथ बराबर मात्रा हूँ एलोवेरा का रस मिलाने की कोशिश कर सकते हैं। प्रजननक्षमता को कम करता है। एलोवेरा के जैव सक्रिय योगिकों को विबिन बीमारियों के उपचार में बहुत प्रभावी हुने का दावा किया जाता है। जैसे की जलन, आलजी, संदिशोत, आमवती बुखार, एसिद अपच, अलसर, मध्लमे, त्वचारोग, पेचि इसे और दस मिनट तक बैठने दें और फिर गर्म पानी से दोलें। बहतर परिनामों के लिए आप इस उपाई को सप्ताह में चार या पांच बार दोहरा सकते हैं। सेरबोनी का कहना है कि अलोवेरा का रस हर दिन पीने के लिए सुरक्षित है। लेकिन इसका अधिक मात्रा में सेवन करने से एठन या दस्थ हो सकता है। यह बदले में इलेक्ट्रोलाइट असंतुलन ला सकता है। यदि आपके पास उन गेस्ट्रोंट इस्टाइनल संभवता हसुरक्षित होता है। बारह साल से कम उमर के बच्चों को पेट दर्द, एंठन और दस्थ हो सकते हैं। आतों की स्थिती जैसे क्रोहन रोग, अलसरट इपकोलाइटिस या रुकावट यदि आपको इनमें से कोई भी स्थिती है तो एलो लेटेक्स मिलें। आयूरवेद विशेशग या डॉक्टर आशुतो अश्गौतम के अनुसार, एलो वेरा में कई तरल की बीमारियों को ठीक करने की क्षमता है और प्रदान करता है शरीर को पूर्ण पोशन। सोति समय SP का सेवन आपके शरीर के चयापचे को बढ़ावा देने का एक अच्छा तरीका है जो आपके वजन घटाने के कार्यक्रम की गति को और तेज करेगा। मुसबबर का पौधा बहुत पानी से भरा होता है इसलिए यह निर्जली करुन को रोकने या उसका इलाज करने का एक आदर्श तरीका है। हाइड्रेटेड रहने से आपके शरीर की अशुदियों को शुद करने और बाहर निकालने का एक तरीका प्रदान करके आपके शरीर को डिटॉक्स करने में मदद मिलती है। रस भी पोशक तत्वों का एक बड़ा पंच पैक करता है जो आपके शरीर के अंगुद पादन को अनुकूलित करता है। कच्चे मुसब्बर में करवा तीखा स्वाध होता है जैसे पालक और बैटरी इसे का मिश्रन। कुछ लोग इसे नाली क्लीनर पीने या इसे भी बत्तर के रूप में वर्नित करते हैं। जाहिर है यहां करशक नहीं है। फिर हम जिन चीजों का उप्भोग करते हैं वेक अच्चे रूप में बहुत अच्छी भी लगती है। खनेजों और अंटियोक्सिदेंट से भर पूर अलोवेरा जूस पीने से पाचन में सुधार होगा और वजन कम करने में भी मदद मिलेगी। एक गिलास पानी में दो माइनस तीन बड़े चम्मच अलोवेरा जेल डाले। आप बहतर स्वाद के लिए कुछ नेंबू की बूंदे और शेहद भी मिला सकते हैं। आप ताजा अलो जेल को सीधे अपनी तवचा पर लगा सकते हैं या घर का बना सौंदर या उत्पात बनाने के लिए एक मुस्खा का पालन कर सकते हैं। इसे भोचन, स्मूदी और पे में भी जोड़ा जा सकता है। अलोवेरा जूस बनाने के लिए हर दो बड़े चमच अलोवेरा जेल के लिए एक कप लिक्विट का इस्तिमाल करें। चेहरे पर अलोवेरा का इस्तिमाल करने से त्वचा को मॉईस्चराइच करने में मदद मिल सकती है नियमित रूप से चेहरे पर अलोवेरा की थोड़ी मात्रा लगाने से त्वचा की वबिन स्थितियों का इलाज करने में मदद मिल सकती है जिसमें मुहा से एक जिमा और सन्बन शामिल है एक व्यक्ती अलोवेरा के पौधे से सीधे जेल का उप्योग कर सकता है या स्वास्थिस्टो से बुतल बंद किस्म खरीद सकता है आदर्श रूप से अलोवेरा के रस का सेवन खाली पेट या भूजन से कम से कम 20 मिनित पहले किया जाना चाहिए वजन घटाने के लिए अलोवेरा जूस पीने का यह सबसे अच्छा समय है 20 मिलीलीटर अलोवेरा जूस को पानी में मिलाए या इसे आमला तुलसी या गिलोए के रस में मिलाए इस प्रक्रिया को दो सपताह तक जारी रखे और उतक्रिष्ट परिनाम देखे इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद प्रिपया सदस्यता ले